चार दिन पहले अशोकनगर में मुक्तिधाम में मिले कौवों के सैंपल से बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है। भोपाल से मिली पॉजिटिव रिपोर्ट में इन कौवों में एच5एन8 स्ट्रेन का बर्ड फ्लू पाया गया है। मृत कौवों की पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद बर्ड फ्लू के लिए बना टास्क फोर्स हरकत में आ गया है।
बीते कुछ दिनों से करीब दर्जन भर से अलग ज्यादा स्थानों पर पशु चिकित्सा विभाग ने आधिकारिक रूप से बहत्तर कौवों को बरामद किया था। एच फाइव एन एट इस स्ट्रेन का बर्ड फ्लू कौवों से कौवों एवं दूसरे पक्षियों में बहुत तेजी से फैलता है। साथ ही ये स्ट्रेन मनुष्यों में भी फैल सकता है। जिला प्रशासन ने अब इससे निपटने को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। जिन स्थानों पर मृतक कौवे मिले हैं उन्हें सैनिटाइज करने की प्रक्रिया की जाएगी। साथ ही बर्ड फ्लू को लेकर एवं नए सिरे से कार्य योजना बनाई जा रही है। पशु चिकित्सा विभाग ने मुर्गियों की रिपोर्ट भी जांच के लिए भेजी है, मगर इसकी जांच दिल्ली से आएगी, जिसमें समय लग सकता है। फिलहाल कौवों में बर्ड फ्लू की पुष्टि से एहतियात बरतने का समय आ गया है। पशु चिकित्सा विभाग से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि कौवों से दूर रहे और अगर किसी भी स्थिति में उनको नष्ट किया जा रहा है तो जमीन में गड्ढा खोदकर उस पर नमक एवं चूने का प्रयोग करके मिट्टी में दबाएं।
Mradubhashi से जुड़ने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।